गूट मारिंग एवरिवन आज के क्लास में हम लोग NCRT मैक्स देखेंगे क्लास एट का यह हमारा एक्सरसाइज 7.2 है क्योबाइन क्यूबरोट का ठीक है इससे पहले के वीडियो में हमने अल्रेडी इसका इंटोडक्शन दे चुका है आप प्लेलिस्ट में जाके इसको डाला जाता है ठीक है देखें क्या है सो find the cube root of each of the following numbers using prime factorization method कौन सा मेथड़ से prime factorization method से तो इसमें हमारा first है 64 64 का cube root निकालना है prime factorization method से तो इसके लिए आपको क्या करना होगा पहले 64 को factorize करना होगा ठीक मतब इसको factorize कीजिए देखें कितना से यह 2 का टेबल से 236 224 फिर 2 का टेबल में 16 बार में होगा फिर 2 का टेबल में 8 बार में 2 का टेबल में 4 बार में 2 का टेबल में 2 बार में देखे तो 64 को पहले हम लोग इस तरह से factorize करेंगे उसके बाद हम लोग क्या करेंगे 64 को हम लोग क्या लिख सकते हैं 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 क्या करेंगे यहां पर निकालना है मतलब को करना क्या है कि यह तीन तीन का 1 लिखा दरता तो यहां पर तीन है तो सिर्फ यहां पर 2 लिखेंगे मतलब 2 लिखेंगे 3 नहीं लिखना है तो टूटूजया 4 मताब क्यूब रूट ऑफ 64 जो हमारा हो गया वह हमारा 4 हो गया ठीक है चलो यह आपको समझ में आ गया होगा वीडियो को पॉस्ट करो और लिख लो नेक्स्ट देखिए नेक्स्ट हमारा जो है वह 27,000 है 27,000 है इसका क्यूब रूट निकालना है ठीक है प्राइम ट्राइजिशन मेथड से तो देखिए क्या करेंगे यह हमारा 27,000 जो दिया हुआ है इसको पहले हम लोग फेक्तराइज करेंगे 27,000 को तो कितना बार से होगा पह प्रिदी जा नाइन हो जाएगा फिर याँ पे जिरो जिरो फिर अगर आम थी का टेबल में देखेंगे तो यह वन में जाएगा थ्री वन जा थ्री इधर जिरो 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 ठीक है अब यह थी का टेबल में नहीं जाएगा आप टू का टेबल में देखेंगे टू का टेबल म सकते थेवाब लोग लिख सकते हैं तुरे इंटो डू टू इंटो टू इंटो 5 इंटो 5 इंटो 5 देखे यह श्रीम और देखे तीनरे पांस त भार ऩो तेखे है तो स्कोर्ण क्या लिखेंगे टिक ग्यूब लिखेंगे फिर फ्र्रीव मुण सब्सक्राइब 3 3 3 देखे 3 वा रहे 3 का 4 3 हो गया दो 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 देखे 3 वार 1 दो का 5 तीन हो गया पांच 5 देखे तीन पांच का पार 3 हो ठीक है तो तरह से कोई भी अगर दिया हुआ रहेगा तो आप इसको प्राइंट्राइजिशन मैथड़ से निकल सकते हैं यह बहुत ही असान मैथड़ था उमीद करते हैं आप लोग को समझ में आ गया होगा वीडियो को पॉस्ट करो और लिख लो ठीक है और बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में ठीक है अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अपने दोस्तों के बीच में सियर करें ठीक है और आप नेक्स्ट बार में किस चैप्टर का वीडियो देखना चाहते हैं इसके लिए आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएंगे ठीक है बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत